जै माता दी दोस्तों आप सभी का आज एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तों अगर आप भी किसी को चाहते हैं या प्रेम करते हैं तो आपके मन में भी ये भावना आ जाती होगी कि किसी भी प्रकार से आप उस व्यक्ति या उस इनसान को पाले लेकिन आप लोग ये बिल्कुल नहीं जानते कि किसी को भी पाना इतना आसान नहीं होता कुछ पाने के लिए हमें संघर्श करना पड़ता है कुछ प्रेत्न करने पड़ते हैं तो अगर आप भी किसी को पाना चाहते हैं और उसे अपना बना कर अपनी इच्छाओं की पूर्टी करना चाहते हैं तो आज हम जानेंगे कुछ आसानवे सरल उपाएं और खासकर वशीकरण के माध्यम से किसी प्रकार से भी किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कैसे किया जा सकता है हम बताएंगे मैं आज आपको ऐसी सरल विदी बताने जा रही हूं जिसके करने मात्र से ही आप किसी भी पसंदीदा व्यक्ति चाहे वे इसरी हो या कोई भी पुरुश हो उसे आप इस उपाय के माध्यम से अपने वश में करके अपना बना सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज का जो उपाय है मैं आपको बताने जा रही हूं उससे आप अपने चाहने वालों को या रूटे हुए प्रेमी को या प्रेमी का को अपने पती या पतनी को माता पिता को या कोई भी हो जो आपसे रूटा हुआ हो या कोई भी हो जो आपसे बहुत प्यार करता हो या ना बताने जा रही हूँ वो है चॉकलेट से वशीगरन जो कि एक बहुत ही आसान और एक सररविदी है इसके अंदर आपको ज़्यादा किसी सामान की आवशक्ता नहीं है आपको सिर्फ और सिर्फ चाहिए एक चॉकलेट जो कि आप किसी भी कंपनी की ले सकते हैं दोस्तो इस यही है आपने उस मंद्र को एक कागज पर लाल पैंड से पांच बार लिखना है और उसको 121 बार उचारण करना है जैसे कि आप अनुज हैं और अनीता का वशीकरण करना चाहते हैं तो उसके अनुसार आपका मंद्र है बोंश्री तैनुज करू करू स्वा 121 बार मंत्र उचारन करते वक्त चॉकलेट के उपर फूक मारनी होगी साथ ही इस मंत्र उचारन करना होगा और आपको चॉकलेट को मंत्रों के साथ अभी मंत्रित करनी होगी उसके बाद अगले दिन आपको ये चॉकलेट उस व्यक्त को खिला देनी होगी जिसे आप वश्मे करना चाहते हैं और यकीन मानिए ये वीधी करने के बाद कुछी मिंटों में वो इनसान आपके वश्मे होगा और आपका चाहने वाला आप से बात करने लगेगा और जो मंतर आपने कागज पर लिखा था उसे अपने पास रखे और दोस्तों ये वीधी आप किसी भी दिन कर सकते हैं यकीन अन इस उपाय को करने के बाद जिसे आप पसंद करते हैं वो आपके वश्मे हो जाएगा तो दोस्तों आप स्क्रीन पर दिये गए नमबरों पर कॉल करके गुरु माता जी से अपनी राशी के अनुसार अपने नाम के अनुसार सिद्ध किये हुए मंतर जान ले यहां मैं आपको बता दूँ कि मंतर सब के लिए अलग-अलग होते हैं एक ही मंतर सब नहीं कर सकते हर किसी के लिए अपने नाम वेराशी के अनुसार मंत्र अलग होता है और वो मंत्र सिद्ध किया जाता है तो दोस्तो आप भी अपने नाम वेराशी के अनुसार मंत्र ले सकते हैं और दोस्तो अगर आप किसी भी कारण वशिये विदी नहीं कर पा सकते हैं या आप ये चॉकलेट उसे खिलाने में असमर्थ हैं तो आप स्क्रीन पर दिये गए नम्बरों पर हमें कॉल या वाटसप करके ये कार्या आप हमारी गुरु मातासी से भी करवा सकते हैं तो दोस्तों देर न करें जल्द से जल्द हमें कॉल करें